कुछ वक्त पहले फिल्म पोस्टर बॉयज में नजर आए बॉबी देउल बॉलिवुड में अपनी एक और धमाकेदार इंट्री करने जा रहे हैं जिसकी तैयारी खूब जोरों शोरों से चल रही है बॉबी देउल रेमूर डिसूजा की आने वाली फिल्म रेस्टीन में नजर आएंगे जिसमें उनके अलावा सल्मान खान भी हैं इस फिल्म में बॉबी देउल का एक नेवर सीन बिफोर अवतार होगा जिसके लिए उन्होंने अपनी बॉड़ी पर भी खूब मेहनत की है बॉबी देउल के इस फोटो को ट्विटर पर पोस्ट करते ही लोगों के कमेंड्स की जड़ी ही लग गई लोगोंने बॉबी देउल के इस स्लिम और स्लीक बॉड़ी की खूब तारीफ की और जवर्दस्त कमेंड किये एक यूजर ने लिखा फिल्म के लिए बेस्ट आफ लग पाजी रेस्टीन में सफल होना वहीं एक और यूजर ने लिखा देर आए दुरस्त आए कीप इट अप वहीं एक यूजर ने लिखा ये आपकी अब तक की सबसे वेहतरीन फोटो और लोग है हम आपको बहुत मिस करते हैं रेस्टीन के लिए शुब काम नाए आपका लुक बहुत ही जानदार लग रहा है रेस्टीन कुलन बड़े पर पर कमबैक की तैयारी में जुट्टे बॉबी देओल ने सोशल मीडिया पर दिखाई बड़ी सल्मान ने किया प्रेरित कुछ इसी तरह के कमेंट्स से बॉबी देओल का ट्विटर अकाउंट भरा पढ़ा है जाहिर है बॉबी देओल को बहुत खुशी हो रही होगी और मन ही मन वो सल्मान खान को दिल से दुआएं दे रहे होंगे क्यूंकि बबी को इस मस्केलर लोग के लिए सल्मान ने ही तो प्रेरित किया था रेस टीन की कास्ट रेस टीन रेस फुरेंचाईज का तीसरा पार्ट है जिसे रमेश तोरानी और सल्मान खान मिलकर प्रडूस कर रहे हैं रेस टीन में बबी देउल और सल्मान के अलावा जैकलीन फरनाडिस, डेजी शाह, पूजा हेकड़े और एक्टर साकिम सलीम नजर आएंगे रेस टीन में पहले सैप हली खान भी नजर आने वाले थे लेकिन कुछ महीने पहले ही रिवील किया गया कि सल्मान खान सैप की जगह लेंगे सल्मान के अलावा रेस टीन में शाहरुक खान को भी साइन किया जा रहा था फिल्म में उन्हें नेगेटिव रोल दिया गया था लेकिन शाहरोक ने फिल्म में दूसरा विलेन प्ले करने में कोई दल्चस्पी नहीं दिखाई और रेस टीम का हिसाब बनने से मना कर दिया